तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का वीडियो थोड़ा सा अलग हटकर होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड का ट्वेल्थ क्लास का हिंदी पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का जो काव्य खंड है उसका चैप्टर नंबर थ्री, क्योंकि गद्य खंड तो मैं आप लोग को ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ ना। गद्य खंड में टोटल तेरह चैप्टर है और तेरह का तेरह चैप्टर मैं आप लोग ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ और आई होप आप लोग पढ़ भी लिए होंगे टोटल तेरह चैप्टर, यानी कि गद्य खंड कंप्लीट। काव्य खंड स्टार्ट हुआ था और दो चैप्टर तक पढ़ाकर मैं स्टॉप की थी, काफ़ी दिनों से रुका हुआ था चैप्टर नंबर टू तक, ठीक है, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास का उर्दू मैं स्टार्ट कर दी थी। तो फिलहाल उर्दू तो कंप्लीट हो गया, अब मैं चाहती हूँ कि फटाफट हिंदी भी कंप्लीट किया जाए। और जैसे ही काव्य खंड कंप्लीट होगा, गद्य खंड तो कंप्लीट हो गया है, काव्य खंड अभी चल रहा है, थ्री चैप्टर आज कंप्लीट हो जाने वाला है। तो काव्य खंड का जैसे ही मतलब कैटेगरी ख़त्म होगा, काव्यखंड कंप्लीट होगा, वैसे हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। जी हाँ, और ऑब्जेक्टिव मैं लाइव कराऊंगी। उसके साथ साथ एक और बात बता दूं, चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का भी मैं ट्रिक बताऊंगी। जी हाँ, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए। अगर आप लोग को चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने में परेशानी हो रही है, याद नहीं हो पा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को ट्रिक बता दूँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ते हैं, जिसका नाम है पद। मतलब ये तुलसीदास का पद है। चैप्टर नंबर टू में हम लोग सूरदास का पद पढ़े थे, ठीक है, और ये तुलसीदास का पद पढ़ने वाले हैं हम लोग। चैप्टर नंबर थ्री का नाम है Tulsidas ke pad, आप बोल सकते हैं। और ये जो पद है ना, ये किससे संबंधित है? तो ये राम भक्ति से संबंधित है, ठीक है। राम के भक्त थे कौन? तुलसीदास। और इसके पहला वाला जो चैप्टर था, सेकंड चैप्टर, दूसरा चैप्टर, जो कि सूरदास का पद था, तो सूरदास कृष्ण, सूरदास का पद जो है वो कृष्ण भक्ति से संबंधित था, यानी कि सूरदास कृष्ण के भक्त थे। और ये जो तुलसीदास हैं ये किसके भक्त हैं? राम के भक्त। तो इनके जो पद है वो राम भक्ति से रिलेटेड है, ठीक है। तो पद को तो बाद में पढ़ेंगे हम लोग, सबसे पहले तुलसीदास के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता होगा बिहार बोर्ड जो क्वेश्चन पूछता है ना काव्यखंड से, मैं काव्यखंड की बात कर रही हूँ, काव्यखंड से जो क्वेश्चन पूछता है ज़्यादातर राइटर यानी कि लेखक से पूछता है। तो इस चैप्टर के लेखक कौन है? तुलसीदास है। तो लेकिन अगर वही बात करें गद्यखंड की, तो गद्यखंड में ना राइटर से भी क्वेश्चन पूछता है फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है गद्यखंड में। लेकिन काव्यखंड में सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन राइटर से पूछता है और मात्र सेवेंटी नहीं, आप बोल सकते हैं नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन लेखक से पूछता है और दस परसेंट क्वेश्चन चैप्टर से पूछता है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि अगर आप इस चैप्टर के राइटर के बारे में पढ़ लेते हैं ना, तो समझिए कि अब और कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, पद पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। बस पद किस लिए पढ़ा जाता है, ये जो इन तुलसीदास का पद दिया गया है इसलिए पढ़ा जाता है ताकि सब्जेक्टिव बन सके। मतलब होता है ना, क्या कहते हैं, पद का दो लाइन उठा कर दे देता है, बोलता है कि इसका भावार्थ लिखें। तो भावार्थ लिखने के लिए उर्दू में कहा जाता है तशरीह करना, तो उसके लिए ज़रूरी होता है। लेकिन जो ज़्यादा ज़रूरी है ना वो है लेखक के बारे में पढ़ना। तो काव्य खंड से ज़्यादातर लेखक के बारे में पूछता है, इसीलिए सबसे पहले जितना भी डिटेल्स दिया गया है लेखक के बारे में, यानी कि तुलसीदास के बारे में, चलिए उनके बारे में हम लोग समझ लेते हैं फटाफट। और फिर मैं आप लोगों को ऐसा नहीं है कि पद नहीं पढ़ाऊंगी, बिल्कुल पद का भी अर्थ बताऊंगी, इनका प्रत्येक लाइन का पढ़कर उसका अर्थ बताऊंगी, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। चलिए सबसे पहले तुलसीदास के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। तुलसीदास की जो पैदाइश हुई थी, यानी कि इनका जन्म हुआ था पंद्रह सौ तिरालीस ईस्वी, यूपी के बादा बांदा बोल सकते हैं, उत्तर प्रदेश के बांदा के राजापुर नाम का कोई जगह है, वहीं पर तुलसीदास का जन्म हुआ था। ठीक है, और और कब हुआ था याद रखिएगा पंद्रह सौ तैंतालीस। और इनकी निधन की बात कर लें तो इनका निधन हो गया था सोलह सौ तेईस ईस्वी को। ये मशहूर भले फेमस हुए थे तुलसीदास के नाम से, लेकिन इनका, इनका जो मूल नाम था वो था राम बोला। इनका मूल नाम क्या था? राम बोला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इनका स्थायी निवास जो है ना वो काशी है। भले ही इनकी पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था यूपी के बांदा के राजापुर में, लेकिन इनका स्थायी निवास, स्थायी जीवन ये कहाँ व्यतीत किए तो काशी में व्यतीत किए थे। इनके माता और पिता का नाम था हुलसी और आत्मा राम दुबे, यानी कि माँ का नाम क्या था? हुलसी, और पिताजी का नाम था आत्मा राम दुबे। बचपन में ही तुलसीदास के माता पिता हुलसी और आत्मा राम दुबे का निधन हो गया। तो इनका जो पालन पोषण था इनकी दासी जिनका नाम था चुनिया, चुनिया ने किया था। तुलसीदास के बचपन में ही क्या हो गए, ये अनाथ हो गए, मतलब इनके माता पिता का निधन हो गया। तो बचपन में पालन पोषण चुनिया की थी जो कि दासी थी। और फिर आगे चलकर तुलसीदास की शादी हुई। दीनबंधु पाठक की लड़की थी रत्नावली। तो दीनबंधु पाठक जो है ना तुलसीदास को देखे थे, इनके व्यक्तित्व को देखे थे, मतलब पर्सनालिटी को देखे थे और लड़का पसंद आ गया था मतलब दीनबंधु पाठक को। तो दीनबंधु पाठक की बेटी थी रत्नावली। तो दीनबंधु पाठक क्या किए, अपनी बेटी से तुलसीदास की शादी करा दिए। लेकिन हुआ ये कि तुलसीदास हमेशा राम भक्ति में रहा करते थे, भक्त थे ये, तो उसी मतलब उनका दिनचर्या वही बन गया था, भक्ति करना, मतलब राम भक्त, मतलब उनके शरण में रहने का। तो ये अपनी पत्नी को ज़्यादा वक्त नहीं दिया करते थे, मतलब जैसे कि होता है ना बैठकर बातें करना, घर परिवार के साथ रहना, उस तरह तुलसीदास नहीं रहते थे, मतलब ये राम भक्ति में हमेशा लगे रहते थे। तो हमेशा इनकी पत्नी यानी कि रत्नावली और तुलसीदास का झगड़ा होते रहता था। तो हुआ ये कि ज़्यादातर इनका जो रिश्ता है पति पत्नी का वो चल नहीं पाया, पत्नी छोड़कर चली गई गुस्सा होकर। और फिर बाद में क्या हुआ, तुलसीदास भी मतलब उग, उग कर वो अपना गृहस्थ जीवन और मतलब घर परिवार को त्याग कर दिए, मतलब गृहस्थ जीवन को त्याग दिए। ठीक है, और बस और कुछ नहीं है। तुलसीदास के शिक्षा की बात कर लें तो इनके शिक्षा की शिक्षा गुरु जो हैं वो थे शेष सनातन। याद रखिएगा, ये जितना भी डिटेल्स मैं बोर्ड पर लिखी हूँ ना, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार, इसीलिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि तुलसीदास के शिक्षा गुरु कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा शेष सनातन, टिक कर दीजिएगा धीरे से। अगर क्वेश्चन पूछेगा तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन है, तो ऑप्शन में क्या दिया रहेगा, नरहरि दास, उसको धीरे से टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। तुलसीदास जो है ना अवधि तथा ब्रज भाषा के कवि थे, ये भी याद रखना है। और सगुण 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 भक्ति धारा के ये कवि थे। एक होता है निर्गुण भक्ति धारा, एक होता है सगुण भक्ति धारा। तो तुलसीदास सगुण भक्ति धारा के कवि थे, ठीक है। इनके मित्र का नाम दिया गया है, तुलसीदास के जो फ्रेंड थे, कितने इनके मित्र थे देखें, याद रखिएगा आप लोग। अब्दुल रहीम खाने खाना आप लोग जानते होंगे, मुगल वंश से रिलेटेड। सोचिए तुलसीदास जो कि राम भक्त थे, मतलब कि इनका रिलीजन अलग था और इनके जो दोस्त थे वो खुद दूसरे रिलीजन के थे, यानी कि मुग़ल वंश के थे, मुस्लिम धर्म के थे। तो सोचिए ये खुद अलग रिलीजन और इनका दोस्त अलग रिलीजन, मतलब उस वक्त सोचिए कितना दो धर्मों के बीच कितना मोहब्बत थी, ठीक है। खैर अभी भी है, लेकिन कुछ लोगों की वजह से समाज का जो ढांचा है वो बदल जाता है, लेकिन जाने दें, यहाँ पर आप लोग ध्यान दें। तुलसीदास खुद मतलब ये राम के भक्त थे, लेकिन इनके जो मित्र थे वो कौन थे, अब्दुल रहीम खाने खाना, मुग़ल वंश से रिलेटेड। और, और भी मित्र का नाम याद रखिएगा, महाराजा मानसिंह, नाभादास, मधुसूदन सरस्वती, टोडरमल, ये जो है ना तुलसीदास के मित्र हैं लोग। याद रखना मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, आप यूँ कह सकते हैं कि एक बार ध्यान में रख लीजिएगा, क्वेश्चन तो नहीं पूछा गया है लेकिन हो सकता है कि पूछ दे। कृतियाँ की बात कर ले, मतलब ये अब काव्य लिखा करते थे तो काव्य यानी कि कविताओं में क्या क्या लिखे, सबसे इम्पोर्टेंट है विनय पत्रिका। विनय पत्रिका से ही ये पद लिया गया है। तुलसीदास का जो पद आप लोगों के चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ना है ना, ये जो पद है चैप्टर नंबर थ्री में जो दिया गया है पद, वो पद किससे लिया गया है, तो विनय पत्रिका से लिया गया है। विनय पत्रिका का ही पद आप लोगों को पढ़ना है, जो कि मैं अभी आप लोगों को पढ़कर उसका अर्थ बताऊंगी। और फिर एक और किताब का नाम आप कह सकते हैं रामचरितमानस, ये भी इम्पोर्टेंट है। आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, स्क्रीनशॉट लेने का मैं मौका दूंगी, ठीक है। आप लोग पहले यहाँ पर ध्यान से समझ जाएं। कृतिया का नाम याद रखना है, सबसे इम्पोर्टेंट है विनय पत्रिका, उसके बाद से है रामचरितमानस, उसके बाद से है कवितावली, गीतावली, दोहावली, राम रामाज्ञा प्रश्न और राम लला नहछु, वैराग्य संदीपनी, संदीपिनी, संदीपिनी, ठीक है, बैरवे रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल वगैरह वगैरह वगैरह, मतलब ईटीसी बहुत सारे इन्होंने आप बोल सकते हैं। तुलसीदास जो है ना, इनकी बहुत सारी कृतियाँ हैं। तो ये हो गया तुलसीदास के बारे में।
कुछ ज़्यादा डिटेल्स नहीं, थोड़ा सा ही डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था, याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को समझा देती हूँ तुलसीदास का ये जो पद है वो पढ़कर हर एक लाइन का अर्थ बता दे रही हूँ। फिलहाल आप लोग अगर इतना याद रखते हैं ना तो समझिए कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। पद से क्वेश्चन सिर्फ सब्जेक्टिव में पूछा जाता है, ये ध्यान में रखना है। चलिए मैं पढ़कर बताती हूँ इस पद का अर्थ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। हाँ, तो अब चलिए हम लोग समझ लेते हैं tulsidas ke pad को। यहाँ पर दो पद दिया गया है, tulsidas के दोनों पद को हम लोग समझेंगे। और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, ये जो दोनों पद है किससे संबंधित है, तो राम भक्ति से संबंधित है। और यहाँ पर जो पहला पद है ना, इस पहले पद में tulsidas दास बनकर माँ सीता से विनती कर रहे हैं। अब क्या विनती कर रहे हैं वो मैं आप लोगों को पढ़ूंगी तो पता चलेगा। और दूसरे पद में tulsidas भिखारी बने हुए, भिखारी बनकर वो प्रभु श्री राम से कुछ मांग रहे हैं, वो भी पता चलेगा कि क्या मांग रहे हैं। ठीक है, जब सबसे पहले हम लोग पहला जो पद है उसको पढ़कर समझते हैं, और जैसे जैसे मैं पढ़ूंगी आप लोग को स्क्रीन पर दिखाई भी देगा। चलिए सबसे पहला पद मैं पढ़ती हूँ। जैसा कि मैं बताई कि tulsidas पहले पद में दास बनकर माँ सीता से क्या कर रहे हैं, विनती कर रहे हैं। अब क्या विनती कर रहे हैं मैं पढ़ती हूँ तो आप लोग सुने। कबहुक अम्ब अवसर पाई। देखिए कबहुक का मतलब होता है कभी भी, अम्ब यानी कि माँ सीता को कहा जा रहा है, अम्ब यानी कि माँ सीता। ठीक है, तो बोल रहे हैं कि कभी भी माँ सीता अगर आपको अवसर मिले, tulsidas क्या कह रहे हैं, माँ सीता को कह रहे हैं कि कभी भी माँ सीता अगर आपको अवसर मिले, अगर आपको मौका मिले तो मेरी ओ सुधि धाई भी कछु करुण कथा चलाई। यानी कि मेरियो का मतलब होता है मेरी भी, सुधि का मतलब होता है याद, और धाईबी का मतलब होता है दिलाना। यानी कि कभी भी माँ सीता अगर आपको अवसर मिले तो मेरी भी करुण कथा की याद प्रभु श्री राम को दिला दीजिएगा, मेरी भी करुण कथा प्रभु श्री राम को सुना दीजिएगा। दीन सब अंगहीन छीन मलिन अघी अघाई, नाम लय भरे उदर एक प्रभु दासी दास कहाई। मतलब मैं दीन हो गया हूँ, मैं गरीब हो गया हूँ, सब अंगहीन है, यानी कि मेरा सब अंग जो है ना बेकार है, काम करना छोड़ दिया है, मैं पापी हूँ, मैं क्षीण हूँ, मैं मलिन हो गया हूँ। नाम लय भरे उदर एक प्रभु दासी दास कहाई। यानी कि आपको जब भी भी अवसर मिले आप प्रभु श्री राम से ये मेरी कथा सुनाइएगा, मतलब मेरी दिन दशा जो कि बद से बदतर हो गई है मेरे बारे में उनको बताइएगा, और उनको ये भी बताइएगा कि मैं प्रभु के दासी का दास हूँ, यानी कि प्रभु श्री राम उनकी दासी माँ सीता और माँ सीता का दास मैं। tulsidas अपने आप को कह रहे हैं कि मैं आपका दास यानी कि माँ सीता का दास हूँ, मतलब कि मैं प्रभु के दासी का दास हूँ और मैं उन्हीं का नाम लेकर जो है मेरा पेट भरता है। क्या बोला जा रहा है? नाम ले भरे उदर, यानी कि मैं प्रभु श्री राम का नाम लेकर ही अपना पेट भरता हूँ। ये बात जो है आप प्रभु श्री राम से ज़रूर बताइएगा जब भी भी आपको अवसर मिले। बुझी है सो है कौन, कहीं भी नाम दशा जनाई, यानी कि तुलसीदास कह रहे हैं कि जब आप प्रभु श्री राम को मेरी करुण कथा सुना देंगी तो वो मेरी करुण कथा सुन लेने के बाद जब वो पूछेंगे कि ये है कौन, तब आप उनको मेरा नाम बता दीजिएगा और मेरी दिन दशा जो कि बद से बदतर हो गई है, मैं अति दीन हो गया हूँ, मतलब मैं बहुत ही गरीब हो गया हूँ, मेरी सारी दिन दशा को उनको सुना दीजिएगा, ठीक है। और सुनत राम कृपालु के मेरी बिगौरिया बनी जाई, जानकी जग जननी जन की एक बचन सहाई, यानी कि बोला जा रहा है कि माँ सीता आप जग जननी हैं और आप वचन को निभाइएगा और जब भी भी अवसर मिले आप प्रभु श्री राम से मेरी कथा को, मतलब मेरी करुण कथा को ज़रूर सुनाइएगा। और जब राम कृपालु यानी कि श्री राम को बोला जा रहा है, जब प्रभु श्री राम मेरी बात को सुन लेंगे ना, मेरी कथा को सुन लेंगे, तो मेरी बिगौरिया बनी जाएगी, यानी कि मेरी बिगड़ी हुई जो दशा है वो बन जाएगी। तरे तुलसीदास भव तो नाथ गुण गन गाई। यहाँ पर तुलसीदास अपने आप को कह रहे हैं कि मैं हमेशा प्रभु श्री राम का गुण गाता रहता हूँ। अगर प्रभु श्री राम हमारी करुण कथा को सुन लेते हैं तो मैं धन्य हो जाऊँगा, मेरी बिगौरिया बनी जाए, यानी कि मेरी बिगड़ी हुई दशा जो है वो बन जाएगी, मैं भवधारा को भी पार कर सकूँगा, ठीक है। तो ये हो गया पहला पद कंप्लीट, बहुत ही ज़्यादा आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा जो पद है इसमें तुलसीदास आप बोल सकते हैं भिखारी बनकर गए हैं। कहाँ पर? तो प्रभु श्री राम के द्वार पर। चलिए पढ़ती हूँ और समझिएगा आप लोग। द्वार हौ भोर ही को आजू, ज़रा आप लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करें। द्वार हौ, हौ का मतलब होता है मैं, यानी कि तुलसीदास कह रहे हैं कि प्रभु श्री राम के द्वार पर मैं एकदम भोर में ही चला जाता हूँ, ठीक है। अपने आप को कह रहे हैं तुलसीदास कि मैं एकदम भोर में ही प्रभु श्री राम के द्वार पर आ जाता हूँ। रटत रिरिहा आरी और न कौर ही ते काजू, यानी कि मैं रटता हूँ, गिड़गिड़ाता हूँ। आरी मतलब होता है अड़ जाना, अपने बात पर अड़ जाना, हठी हो जाना। आप लोग सुने होंगे बहुत सारे लोग बोलते हैं ये तो अपने बात पर अड़ गया है। अड़ना का मतलब क्या? अपने बात को मनवाना, अपने बात से पलटना नहीं, अड़ जाना, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं तुलसीदास कि मैं एकदम भोर में ही प्रभु श्री राम के द्वार पर चला जाता हूँ और रटता हूँ, गिड़गिड़ाता हूँ। मैं आपसे भिक्षा मांगता हूँ, आप हमको भिक्षा दे, खाने का निवाला दे। आप बाकी भिखारियों की तरह हमसे ये मत कहिएगा कि तुम तो अच्छे खासे देखने में लगते हो, जाकर तुम काम करके कुछ कमा कर क्यों नहीं खाते। क्योंकि कली कराल दुकाल दारुण सब कुंभाती कुसाजू, नीच जन मन ऊंच जैसी कोढ़ में की काजू खाजू। तो यहाँ पर बोल रहे हैं तुलसीदास कि आप प्रभु श्री राम, आप हमसे ये मत कहिएगा कि तुम जाओ और कोई काम करके पैसा कमाओ और उससे अपना पेट भरो। क्योंकि आप हमसे ये बात इसलिए नहीं कहिएगा क्योंकि कली कराल दुकाल दारुण सब कुंभाती कुसाजू, यानी कि अभी का ये जो युग है ना, अभी का जो काल है, अभी का जो दौर चल रहा है, अभी का समय चल रहा है, ये बहुत ही कठिन बुरा समय है, भयानक, ये बुरी तरह से अव्यवस्थित ही समाज हो गया है, ठीक है। ये कलयुग है, यहाँ पर एक दूसरे को देखकर लोग जलते हैं, यहाँ पर कभी भी किसी दूसरे इंसान का भला लोग नहीं सोच रहे हैं, ये कलयुग आ गया है। और इसीलिए नीच जन, मैं नीचा व्यक्ति हूँ लेकिन मेरा मन ऊंचा है, और इसीलिए प्रभु श्री राम मैं आपसे भिक्षा मांगता हूँ, आप हमें काम करने के लिए नहीं कहिएगा क्योंकि ये कलयुग है, ठीक है। हरि ही में हरि हिया में सदैव बुझियो जाई साधु समाजू, मोहेसु कहू कतहु कोऊ तिन्हा कहियो कुशल राजू। यहाँ पर बोला जा रहा है, तुलसीदास कह रहे हैं कि हरि हिया यानी कि मेरा हृदय जो है ना वो कराह रहा है, मेरे हृदय में, मेरे दिल में एक अजीब सी पीड़ा है, मेरी दिन दशा एकदम खराब हो चुकी है, मैं बद से बदतर हो गया हूँ, पेट भरने के लिए कुछ नहीं है, मैं पूरी तरीके से परेशान हूँ। इस स्थिति में मैं जिस व्यक्ति के पास गया हूँ इस समस्या का समाधान पाने के लिए, मैं साधु समाज के पास गया, साधु से जाकर पूछा और जिन जिन लोगों से जाकर पूछा तो सभी लोगों ने मुझसे समस्या का समाधान यही बताया कि तुम जाओ किसके पास, किसके शरण में जाओ, तो तुम प्रभु श्री राम के शरण में जाओ। जिन लोगों से जाकर मैंने इस समस्या का समाधान पूछा तो सभी लोगों ने, साधु समाज सभी लोगों ने हमें बताया कि तुम प्रभु श्री राम के शरण में जाओ, उनसे जाकर अपनी दिन दशा, उनकी, उनको अपनी कथा सुनाओ। दीनता दारिद दलय को कृपा बारिधि बाजू, दानी दशरथ राय के तू बनाइत सिरताजू। बोला जा रहा है कि मेरी दीनता और दरिद्रता ये सब कुछ जो है ना, ये आपकी कृपा से सब कुछ खत्म हो जाएगी। मतलब प्रभु श्री राम को ये कह रहे हैं कि प्रभु श्री राम आप दानी हैं, आप दशरथ के पुत्र हैं, अगर आप हम पर कृपा कर दे तो हमारी जो दीनता और दरिद्रता है, हमारी जो गरीबी है, लाचारी है, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और हमारा जो मतलब ज़िंदगी है, हमारा जो जीवन है वो बन जाएगा, हमारा जीवन अच्छा हो जाएगा। तू बनाई तो सिरताजू, यानी कि हमारी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। जन्म को भूखो भिखारी हो गरीब निवाजू, पेट भरी तुलसी ही जेवाई भक्ति सुधा सुनाजू। यहाँ पर बोल रहे हैं तुलसीदास कि जन्म को भूखो भिखारी हो, यानी कि मैं जन्म से ही भूखा हूँ, भिखारी हूँ, गरीब हूँ, पेट भरी तुलसी ही जेवाई भक्ति सुधा सुनाजू। और इसीलिए प्रभु श्री राम मैं आपसे भिक्षा मांगता हूँ, पेट भरने के लिए आप हमें कुछ भिक्षा दे दे, कुछ भोजन के निवाले दे दे, उसे खाकर मैं धन्य हो जाऊँगा। आपकी कृपा चाहिए प्रभु श्री राम।
और यहाँ पर हो जाता है दूसरा पद कंप्लीट। ठीक है, तो ये दोनों पद आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। दोनों पद के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका अर्थ बता दी। ठीक है, और यहाँ पर फाइनली तीसरा जो चैप्टर है आप यूँ कह सकते हैं कि पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। ज़्यादातर ज़रूरी है कि राइटर के बारे में याद रखना, जितना भी डिटेल्स तुलसीदास के बारे में बताई वो याद रखिएगा, और पद का अर्थ जो पढ़कर बताई वो भी याद रखना है, क्योंकि सब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है कि इस पद का भावार्थ लिखें। तो पद का भावार्थ यानी कि अभी जो पढ़कर मैं अर्थ समझाई उसी को कहते हैं भावार्थ। ठीक है, तो लिखना पड़ता है भावार्थ, तो सब्जेक्टिव भी ज़रूरी है और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव भी ज़रूरी है। ज़्यादातर राइटर से ऑब्जेक्टिव ही पूछा जाता है। तो दोनों चैप्टर फाइनली कंप्लीट हो गया। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और शेयर हो सके तो जितना ज़्यादा करें, स्टेटस वगैरह लगा दें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।